दोस्तों, दुनिया का हर व्यक्ती जीनियस बनना चाहता है। हर कोई यही चाहता है कि उसका दिमाग रोकेट से भी तेज हो। लेकिन ऐसी इंटेलिजेंस बहुत ही कम लोगों में पाई जाती है। आप में से बहुत सारे लोग सोचते होंगे कि यार मेरे माक्स तो उतनी अच्छे नहीं आते, मैं तो कोई काम का नहीं हूँ। जीनियस तो दूर की बात है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि शायद आपको पता भी नहों कि आप एक जीनियस हो। और बेवजहीं खुद को कमजोर और रास्ते का परा हुआ पत्थर समझते हैं जबकि आप वास्तम में एक हीरा हो। साइन्टिस्ट ने वर्सों के रिसर्च के बाद कुछ ऐसे लक्षन वादत के बाड़े में बताया है जो यदि आपके भीतर है तो आप एक बेहत बुधिमान, इंटेलिजेंट वा जीनियस इनसान हो। इसलिए खुद के भीतर जहां कर देखिए। इस वीडियो के लाश्ट होने तक आपको पता चल जाएगा कि आप एक सुपर बुधिमान वर जीनियस इनसान है या नहीं। मैं जीन-जीन चीजों को बताऊंगा उसे खुद से मैच करना और देखना कि वो बिहेवियर, वो आदत वो लक्षन आपके अंदर मुझूद है कि नहीं। ताकि आपको पता चल जाए कि आप एक सामान इंसान नहीं बलकि एक जीनियस हो, आप औरों से अलग हो। एक जीनियस इंसान का पहला लक्षन जो साइंटिस्ट बताते हैं वो है लिस सोशल। वह व्यक्ति कम बुद्धी वाला हो, चाहे बहुत अधिक बुद्धी वाला जीनियस हो, दोनों ही उसके लिए मुर्ख होते हैं। इसलिए समाज के लोग उससे कनेक्ट होना ही नहीं चाहता, या फिर उन लोगों के बुद्धी का अस्तर ही ऐसा नहीं है कि वो कनेक्ट हो सके। दूसरी तरफ जो जीनियस व्यक्ति होता है, वो कम बुद्धी अस्तर वाले लोगों के साथ उठने बैठने, घुलने मिलने में मगजमारी करना पसंद नहीं करता। इसलिए वो समाज से कटा हुआ रहता है, क्योंकि वो समाज और सोसाइटी से अपने आपको कनेक्ट नहीं कर पाता। इसलिए अनेकोए स्टडीज में ये कहा गया है कि इंटेलिजन पीपल आर ले सोसल। सेकेंड है क्यूरियोसिटी और थात आपकी जिग्यासा, जानने की प्रवलिच्छा। अगर आप हमेशा नहीं नहीं चीजों को जानने के लिए उत्सुक और जिग्यासू रहते हैं तो आप जीनियस की कैटेगरी में आते हो। क्योंकि एक जीनियस व्यक्ति सदैब क्यूडियस रहता है। अधिकतर लोगों में नॉर्मल क्यूरियोसिटी होती है। प्रंतु जो अधिक बुद्धिमान व्यक्ति होता है उसकी क्यूरियोसिटी बहुत हाई होती है। जानने की इच्छा वह उत्सुकता अगर आप में औरों से ज्यादा है इसका मतलब है कि आपके दिमाग के नूरंस की घनत्व काफी ज्यादा है। इसलिए आप हर चीज को जानने के लिए इतने ज्यादा उत्सुक और उताब ले रहते हो। ये लक्षन साइंटिफिकली ये बताता है कि आप एक जीनियस हो। अलबर्ट आइंस्टाइन ने कहा था कि I have no special talent, I am only passionately curious। थर्ड है self-talking यानि खुद से बाते करना। जो जीनियस लोग होते हैं वो खुद से बात करना बहुत ज्यादा पसंद करते हैं। खुद से बात करना यानि self-talking एक ऐसी खास behavior है जो सभी नहीं करते हैं। जब आप self-talking या खुद से बात करते हैं तो आपका दिमाग ज्यादा बहतर धंग से काम कर रहा होता है। मनोवय ज्यानिकों के मुताविक ये habits सिर्फ highly intelligent लोगों में ही common देखी जाती। रिसर्च बताते हैं कि जब आप खुद से बात करते हैं तो आपका memory stimulate होता है। ये आपको focus रहने में help करता है साथ ही इससे आपके thoughts में clarity आती है। Fourth है elder child यानि परिवार के बड़े बच्चे। University of Houston के एक नए research में ये बात सामने आया है कि जो बच्चे परिवार में सबसे बड़े होते हैं यानि जो अपने भाई बहनों में सबसे बड़े होते हैं वे अपने भाई बहनों में सबसे ज़्यादा intelligent और smart होते हैं। इसके पीछे दो अहम कारण होते हैं। पहला कारण यह है कि जो first child होता है उसके उपर माता-पिता का focus उनका प्यार दुलार उनकी केर जादा होती है। उनका tension divided नहीं होता जिससे बड़े बच्चे का सरवांगिन विकास हो जाता है। और दूसरा कारण यह है कि बड़े बच्चे को अपने छोटे भाई बहनों का ख्याल रखना पड़ता है और उन्हें पढ़ाना पड़ता है। और इन सब से उसका intelligence बढ़ जाता है। फिप्थ साइन है thinking before sleeping अर्थात सोने से पहले सोचना। दोस्तों अगर आपके दिमाग को हर रात सोने से पहले सोचने की आदत है तो खुस हो जाईए। क्योंकि यह भी genius होने का एक संकेत है। आज क्या हुआ, कल क्या होगा, कैसे करना है, यह सब सोने से पहले सोचने की हैविट एक genius की निशानी है। जो नॉर्मल सामान केरलेस लोग होते हैं, वो ज्यादा सोचते नहीं हैं, वो बिस्तर पर पढ़ते ही सो जाते हैं, जबकि एक genius व्यक्ति का दिमाग हर वक्त चलता रहता है, क्योंकि उसके brain में activity हमेशा high रहता है, वो चीजों को बहुत बारीकी से तथा गहराई से देखत है, शिक्स्त है forgetting, यानि भूलने की आदत, क्या आप सबजी लेने जाते हैं, तो हरी मिच लेना भूल जाते हैं, या धनिया पत्ता लेना भूल जाते हैं, क्या आप घर का ताला लगाना भूल जाते हैं, या लोक लगा कर ताले में ही चावी छोर देते हैं, इन सब के लिए अगर आप खुद को कोस्ते रहे हैं तो यह जानकर आप खुश हो जाएंगे कि दुनिया के कई महान बुधिमान लोगों में भी भूलने की आदत थी एक स्टडी में बताया गया है कि एक highly intelligent genius का दिमाग छोटी-छोटी बातों को अक्सर भूल जाया करता है क्योंकि अगर आप हर चीज पर ध्यान देते हैं तो किसी एक चीज पर फोकस कर ही नहीं सकते हैं महान जीनियस आइंस्टाइन की भी यादास्त कुछ ज्यादा अच्छी नहीं थी उन्हें तारीक और फोन नंबर भी याद नहीं रहते थे एक बार तो वे टेक्सी में बैठकर अपने घर का ही पता भूल गए थे सेवेंथ हैं नोवेल्टी नई-ई-ई-चीजों जगहों को जानना उसे एकस्प्लोर करना अगर आपको नई-ई-ई-चीजों को जानने नई-ई-ई-जगहों पर घूमने वह एकस्प्लोर करने का बहुत मन करता है तो बधाई हो आप एक जीनियस की कटे ट्रेवलिंग, स्मार्टफोन, कंप्यूटर पर नई नई चीजों को जानना ये सब नोवेल्टी के अच्छे सोर्स होते हैं आठवा संकेत है नेल साइन यानि अंगूठे पर सफेद चंद्रकार साइन दोस्तों अगर आपके दाहिने अंगूठे पर या सफेद रंग का चंद्रकार निशान है तो आप सूपर जिनियस लोगों की कैटेगरी में हैं या साइन जितना गहरा और सफेद होता है इंसान उतना ही ज्यादा बुधिमान होता है यह नेल साइन दुनिया के बहुती कम प्रतिसत लोगों में होता है, यह सच है हमें यहां जानकर खुस हो जाना चाहिए कि Middle East Countries यानि इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल जैसे देशों के लोगों में ये नेल साइन का प्रतिशत पस्चिमी देशों के मुकाबले अधिक पाई जाती है दोस्तों ये आठो साइन व लक्षन एक highly intelligent इंसान की निशानी है और ये मैं नहीं बलकि साइन्स के हजारों research और studies से पता चला है इसलिए आप इसे मजाक में कताई न ले और आपके अंदर इन में से कौन से साइन मौजूद है नीचे कमेंट करके जरूर बताना